जय हिंद साथियों। हमने कैलेंडर को समझ लिया है, हिंदू पंचांग को अच्छी तरह समझ लिया, कितने महीने होते हैं और कितने उसमें किस किस प्रकार के जो पक्ष होते हैं उनको भी हमने देख लिया कि एक महीने में कितने पक्ष होते हैं, जैसे कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष, इनको हमने समझ लिया था। अब हम शुरू कर देते हैं राजस्थान के त्योहारों को। और राजस्थान के त्यौहार सबसे पहले शुरू होते हैं हमारे तीज से। और तीज के लिए कहावत फेमस है राजस्थान में कि तीज त्यौहार बावड़ी ले डूबी गणगौर, तीज त्यौहार बावड़ी ले डूबी गणगौर। तो इसे समझते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, क्या होता है, एक कहावत कही जाती है कि तीज त्यौहार बावड़ी ले डूबी गणगौर। अब इसे समझते हैं दोस्तों। देखो दोस्तों, इसका अर्थ क्या है कि तीज जो है वो त्योहारों को बावड़ती है। अब बावड़ती का अर्थ क्या होता है? बावड़ती का अर्थ होता है वापस लाना, लेकर आना। यानी जैसे कहते हैं राजस्थान भाषा में कहा जाता है शाम तक बावड़ गयो, इसका अर्थ क्या हो गया? शाम तक वापस आ गया। तो यहाँ पर क्या कहा गया है इस लाइन के अर्थ में कि तीज त्योहारों को बावड़ती, यानी तीज जो होती है वो त्योहारों को वापस लाती है, तीज त्योहारों को वापस लाती है। अब यहाँ पर बावड़ी का अर्थ वो नहीं कि जो जिसमें पानी भरा रहता है, पानी के जो स्रोत माने जाते हैं वो नहीं है यहाँ पर इसका अर्थ, क्योंकि इसका अर्थ यहाँ पर बावड़ी से अर्थ होता है बावड़ गया, यानी वापस लेके आना। तो क्या कहा गया है कि तीज जो होता है वो त्योहारों को वापस लेके आता है, लेकर आती है। और ले डूबी गणगौर का अर्थ है कि गणगौर के साथ त्यौहार डूब जाते हैं, गणगौर लेकर डूब जाती है, अर्थात गणगौर के साथ त्यौहार समाप्त हो जाते हैं, त्यौहार खत्म हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो क्या अर्थ इस लाइन का कि तीज त्यौहार बावड़ी, तीज त्योहारों को लेकर आती है और ले डूबी गणगौर, इसका अर्थ हो गया कि गणगौर लेकर डूब जाती है, अर्थात गणगौर के साथ त्यौहार समाप्त हो जाते हैं। अर्थात सावन की तीज से त्यौहार प्रारंभ होकर गणगौर तक चलते हैं, चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तक। इस प्रकार से इस त्यौहार राजस्थान के त्यौहार के संबंध में एक कहावत कही जाती है। तो पहले इस चीज़ को हमने समझ लिया। अब दोस्तों हम प्रारंभ करते हैं श्रावण मास से, क्योंकि श्रावण मास में तीज आती है, तीज से त्यौहार प्रारंभ होते हैं, तो श्रावण मास से हम त्यौहारों को प्रारंभ करेंगे। सबसे पहले श्रावण के कृष्ण पक्ष को देख लेते हैं दोस्तों। कृष्ण पक्ष की बात कर लें पहले, क्योंकि वैसे तो शुक्ल पक्ष में तीज आती है लेकिन कृष्ण पक्ष भी इसका एक हिस्सा है, तो पहले इसको देख लेते हैं क्या आता है। आप देखिए कृष्ण पक्ष में सबसे पहले तो क्या आती है दोस्तों, पाँच जो पंचमी होती है उस दिन आती है नाग पंचमी। क्या आती है? नाग पंचमी। नवमी को आती है नेवला नवमी या निडरी नवमी। और जो अमावस्या होती है, जो 15वीं तिथि होती है दोस्तों, उस दिन आती है हरियाली अमावस्या। क्या आती है? हरियाली अमावस्या। अब इनको याद कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, नाग जो होता है, नाग यानी सांप, सांप का जो कलर हम देखते हैं जनरली हम ये मानते हैं कि सांप का रंग कौन सा होता है? काला रंग होता है। कौन सा रंग होता है? काला रंग होता है। और कृष्ण का अर्थ भी क्या होता है? काला। क्या होता है? काला। तो नाग पंचमी कौन से उसमें आएगी? काले वाले पक्ष में आएगी। पहले तो समझ लिया हम कि कृष्ण पक्ष में आएगी। पंचमी से स्पष्ट हो रहा है कि पंचमी को आएगी, पंचमी को आएगी। अब यहाँ पर हमें निकालना है कि कौन सा महीना आएगा। तो दोस्तों होता क्या है कि जो सावन का जो महीना होता है, श्रावण जो मास होता है, सावन के महीने में बारिश होती है और बारिश जब होती है तो सब जगह पानी पानी भर जाता है। और ऐसी स्थिति में जो नाग के जो बिल होते हैं, सांपों के जो बिल होते हैं, उनमें पानी भर जाता है। तो बिलों में पानी भरने के कारण उस वक्त सांप बाहर निकल निकल के आ जाते हैं।
इस वजह से जो आप देखते होंगे कि सावन में अधिकतर सांप बाहर नजर आते हैं, वो इसका कारण यही होता है कि बारिश के समय उनके जो बिल होते हैं उन बिलों में पानी भर जाता है। अब बिलों में पानी भर गया तो सांप बाहर आ गया, तो सांप बाहर आते उसकी पूजा की, क्या की, सांप की पूजा की। तो सावन में बारिश होती है, बारिश होती है तो बिलों में पानी भर जाता है, और बिलों में पानी भरते ही हम काले रंग के सांप की पूजा करते हैं। तो कृष्ण पक्ष हो गया, नागपंचमी हो गई, और महीना कौन सा हो गया, सावन हो गया, क्योंकि सावन में सांप बाहर आ जाते हैं, पानी भरने के कारण उनके बिलों में पानी भर जाता है। तो इस प्रकार से हमने इसको याद कर लिया। अब नेवला नवमी को याद करते हैं। नवमी तो नवमी से स्पष्ट हो गया कि नवमी को आएगी। अब नेवला क्या हो गया, आप जानते हैं सांप नेवले की जोड़ी क्या होती है, सांप नेवले की जोड़ी, ऐसे बोलते हैं ना, सांप नेवले की जोड़ी है। अब सांप आ गया, नाग आ गया तो नेवला भी आएगा। अब नेवला नवमी तो नवमी भी आ जाएगा, तो क्या हो गया, नाग नवमी, सॉरी नेवला नवमी। तो नाग पंचमी के बाद क्या जाएगी, जो नवमी आएगी तब क्या होगा, नेवला नवमी। तो क्या बोलते हैं, नाग नेवले की जोड़ी, नाग नेवले की जोड़ी बोलते हैं ना। तो क्या हो गया यहाँ पर, हो गया नेवला। अब दोस्तों नाग आ गया तो नेवला क्या होता है, बिल्कुल निडर होकर सामने खड़ा हो जाता है, नेवला उससे लड़ता है, तो नेवला उससे लड़ता है तो क्या होता है, निडर होता है इसलिए लड़ता है, तो इसको निडरी नवमी भी कहते हैं। किसे कहते हैं, नेवला नवमी को निडरी नवमी भी कहते हैं। अब आ जाती है अमावस्या, हरियाली अमावस्या। अब हरियाली अमावस्या है दोस्तों, तो अमावस्या से स्पष्ट हो गया कि अमावस्या को आएगी। अब हरियाली की बात है तो हरियाली कब होती है, सावन के महीने में होती है। तो सावन की जो अमावस्या आएगी वो हरियाली अमावस्या कहलाएगी। क्या कहलाएगी, सावन की अमावस हरियाली अमावस कहलाएगी। तो अमावस्या से स्पष्ट हो गया कि अमावस, और हरियाली से स्पष्ट हो गया कि सावन, सावन में हरा हरा होता है हर जगह, सावन के अंधे को हरा हरा नजर आता है, ऐसे याद रखते हैं अपन। तो हरियाली अमावस्या कब आएगी, सावन की जो अमावस्या होगी वो उसे कहेंगे हरियाली अमावस्या। ठीक है दोस्तों, इसे सावनी अमावस्या भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है, सावनी अमावस्या, इसे सावनी अमावस्या भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, सावन की अमावस्या होती है इसलिए सावनी अमावस्या भी कहा जाता है। फिर आता है शुक्ल पक्ष। अब कृष्ण पक्ष को हमने देख लिया, अब बात करेंगे शुक्ल पक्ष की। शुक्ल पक्ष में सबसे पहले तो बात कर लेंगे हम तीज की, क्योंकि तीज त्यौहार बावड़ी ले डूबी गणगौर, इसका जो संबंध है दोस्तों इसी से है। किससे, जो कहावत कही जाती है तीज त्यौहार बावड़ी ले डूबी गणगौर, तो उसका जो संबंध होता है वो किससे होता है, इसी कहावत से, इसी तीज से है। तब तीज कब आएगी, तीज को आएगी, स्पष्ट है कि तीज को ही आएगी। अब कब आएगी हरियाली, इसे क्या बोलते हैं, हरियाली तीज और छोटी तीज। क्या बोलते हैं, हरियाली तीज और छोटी तीज बोलते हैं। किसको बोलते हैं, इस वाली तीज को बोलते हैं। अब देखो आपको दोस्तों, इसको अब पहले इसको देख लेते हैं। तीज को तो आ गया, तीसरी तिथि को तो आ गई हरियाली तीज, जिसे छोटी तीज बोलते हैं। कहाँ की प्रसिद्ध है, जयपुर की प्रसिद्ध है। अब उसके बाद में तीज के बाद में आती है पूर्णिमा। पूर्णिमा जो सावन की जो पूर्णिमा होती है उस दिन मनाते हैं हम रक्षाबंधन, और रक्षाबंधन के दिन ही होती है नारियल पूर्णिमा भी कहा जाता है, और इसे संस्कृत दिवस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, संस्कृत दिवस भी कहा जाता है। पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन मनाते हैं, नारियल पूर्णिमा होती है, संस्कृत दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है। कब, सावन की पूर्णिमा को, सावन की पूर्णिमा को। अब दोस्तों याद कैसे रखना है इसे देखिए दोस्तों। अब यहाँ पर आ गया हमारा तीसरी जो तिथि होगी, तृतीया के दिन मनाई जाती है तीज। तीज से स्पष्ट होता है कि तृतीया को मनाई जाएगी। अब बात आती है कौन से पक्ष में मनाते हैं और कौन से महीने में मनाते हैं, इसको देखिए आप।
अब तीज, ये जो हम सब पढ़ रहे हैं, या त्यौहार की शुरुआत किससे होती है? तीज से मानते हैं, तीज से मानते हैं त्यौहार की शुरुआत। और तीज, त्यौहार, मेले, कला, संस्कृति जो भी हम पढ़ते हैं किस सब्जेक्ट में पढ़ते हैं? सामाजिक अध्ययन में पढ़ते हैं। किस में पढ़ते हैं? सामाजिक अध्ययन में पढ़ते हैं, सामाजिक अध्ययन में पढ़ते हैं। और इसको अपन बोलते हैं शॉर्ट में SST। क्या बोलते हैं? SST। तो किसका सब्जेक्ट है ये? SST का है। ये जो कुछ भी हम पढ़ रहे हैं किस में पढ़ रहे हैं? SST में पढ़ रहे हैं। तो अब आपको तीज को याद रखने के लिए क्या याद रखना है? SST याद रखनी है। SST से प्रारंभ हो जाता है त्यौहार। किससे प्रारंभ होते हैं? SST से। तो S से तो हो गया सावन, इससे हो गया शुक्ल, इससे हो गई तीज। क्या हो गया दोस्तों? इससे हो गया तीज। तो आपको क्या याद रखना है? SST। SST याद रखोगे तो सावन शुक्ल तीज, श्रावण माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को जो तीज मनाते हैं उसे छोटी तीज कहा जाता है, उसको कहा जाता है छोटी तीज। क्या कहा जाता है? छोटी तीज कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, इसको सावनी तीज भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सावनी तीज, छोटी तीज। ठीक है दोस्तों, ये इस चीज़ को हमने समझ लिया। हरियाली तीज बोल दीजिए, सावनी तीज बोल दीजिए, छोटी तीज बोल दीजिए, तीनों तीज एक ही है। कहाँ की है? जयपुर की प्रसिद्ध मानी जाती है। कहाँ की प्रसिद्ध मानी जाती है? जयपुर की प्रसिद्ध मानी जाती है। तो कैसे याद रखना है? SST सावन शुक्ल तृतीया, आपको इस तरह से याद रह जाएगा। अब बात कर लें पूर्णिमा की। तो पूर्णिमा में देखो दोस्तों, इसको याद रखने के लिए छोटी सी स्टोरी याद रखिए, याद हो जाएगा। एक लड़की थी पूर्णिमा, अपने भाई की राखी बांधने गई और भरी बारिश में जा रही थी, बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, लेकिन उससे भाई की राखी बांधनी थी, इसलिए भाई की राखी बांधने गई और राखी बांधी तब उसने उसको भाई के तिलक लगाया, नारियल दिया और नारियल लेकर राखी बांधी और अपने संस्कृत में मंत्रों का उच्चारण करते हुए राखी को बांधा और अपने संस्कृति को निभाया। ठीक है दोस्तों, अब याद रखना कैसे, पूर्णिमा थी तो पूर्णिमा को राखी आएगी, पूर्णिमा राखी बांधने गई तो पूर्णिमा को राखी आती है। भरी बारिश में गई, बारिश के बाद आती सावन में आती है, तो पूर्णिमा सावन की पूर्णिमा को राखी हो गया। फिर आती नारियल दिया तो नारियल हो गया नारियल पूर्णिमा। अब संस्कृत में मंत्रों का उच्चारण किया और अपनी संस्कृति को निभाया तो क्या हो गया? संस्कृत दिवस हो गया। क्या हो गया? संस्कृत दिवस हो गया। फिर समझ लीजिए, एक लड़की थी पूर्णिमा जो अपने भाई की राखी बांधने गई, बारिश बहुत तेज़ हो रही थी, सावन का महीना चल रहा था, बहुत तेज़ बारिश में भी गई, मैं तो अपने भाई की राखी बांधूंगी, और राखी बांधने चली गई। राखी बांधी उसने, तिलक लगाया, नारियल दिया और अपनी संस्कृत में उच्चारण किया मंत्रों का और अपनी संस्कृति को निभाया। तो यहाँ पर वापस स्पष्ट हो जाता है कि एक लड़की पूर्णिमा थी, सावन में राखी बांधने गई, बारिश में राखी बांधने गई, तो राखी कब आती है? पूर्णिमा को आती है, तो सावन में आती है, तो सावन पूर्णिमा की क्या हो गई? राखी हो गई। फिर उसने नारियल दिया तो नारियल हो गया, नारियल पूर्णिमा हो गई। और संस्कृत में उच्चारण किया तो संस्कृत दिवस हो गया, और संस्कृत को निभाया तो उससे भी हमारा संस्कृत दिवस हो जाता है। इस प्रकार से आप इसे याद रख सकते हैं। तो मुख्य मुख्य ये 4-5 त्यौहार थे जो मैंने आपको बता दिए। अब बात कर लेते हैं इस प्रकार से श्रावण मास तो कंप्लीट हो चुका है, अब आते हैं भादों पर। तो भाद्रपद जो महीना होता है उसे भी हम एक बार देख लें।
देखिए दोस्तों, भाद्रपद जो प्रारंभ होता है तो सबसे पहले आ गया कृष्ण पक्ष। अब यहाँ पर पूर्णिमा पर ये सावन खत्म हो गया था, पूर्णिमा पर सावन समाप्त हो गया। सावन समाप्त होने के बाद में कौन सा महीना लगेगा? भादो लगेगा। कौन सा महीना लगेगा? भादो लगेगा। तो यहाँ पर तो कौन सा महीना हो गया? समाप्त सावन। तो सावन समाप्त हो गया। सावन समाप्त होने के बाद में कौन सा लग गया? भाद्रपद लग गया, भादो महीना लग गया। तो जैसे महीना लगता है तो कौन से पक्ष में लगता है? कृष्ण पक्ष में लगता है। ये मैंने आपको पहले बता दिया था। तो कृष्ण पक्ष प्रारंभ हो गया। अब कृष्ण पक्ष जो प्रारंभ होता है तो कृष्ण पक्ष में सबसे पहले फिर क्या आ जाएगी? तीज आ जाएगी वापस। एक तीज तो क्या हो गई थी, पहले आ गई थी शुक्ल पक्ष में, सावन में। सावन में जो तीज आई थी शुक्ल पक्ष SST जो जिसको मैंने आपको बताया, जस्ट उसके 15 दिन बाद कौन सी आ जाती है? कजली तीज आ जाती है। अब इसको याद कैसे रखना है कि आप रक्षाबंधन के बाद में, राखी के बाद में जो हम तीज मनाते हैं वो कौन सी तीज कहलाती है? कजली तीज कहलाती है, बड़ी तीज कहलाती है, सातुड़ी तीज, भादुड़ी तीज कहलाती है। क्या क्या नाम है इसके देखो, कजली तीज, बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, कजली तीज, बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, सातुड़ी तीज और भादुड़ी तीज। क्या क्या नाम है इसके? कजली तीज, बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, सातुड़ी तीज, भादुड़ी तीज, इसके सारे नाम हैं। और ये कहाँ की फेमस है? बूंदी की फेमस है। कहाँ की फेमस है? बूंदी की। रक्षाबंधन के जस्ट बाद ही 2 दिन बाद ही आ जाती है तीज, वो कहलाती है कजली तीज कहलाती है। अब फिर उसके बाद में तीज के बाद में आ जाते हैं बलराम जयंती। इसको एक मिनट पहले हम इसको देख लेते हैं, कृष्ण जन्माष्टमी को देख लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, इसी पक्ष में, कृष्ण पक्ष में आ जाता है कृष्ण जन्माष्टमी। अब ये तो हमको याद है कि कृष्ण है तो कृष्ण जन्माष्टमी है तो कृष्ण पक्ष में आएगी, यहाँ से कृष्ण से कृष्ण कॉमन हो रहा है। जन्माष्टमी तो अष्टमी को आ रही, ये भी कॉमन हो रहा है। अब हमारे यहाँ पर आ जाता है कि हमें महीना कौन सा याद रखना है। अब महीना याद रखना है कौन सा? भादों का महीना है। अब उसको मैं अभी आपको बताता हूँ किस तरह से याद रखना है। उसके पहले देख लीजिए, नौमी को जो आएगी वो गोगा नवमी कहलाएगी। कौन सी नवमी कहलाएगी? गोगा नवमी। उसके बाद में जो बारस आती है, जो ग्यारस के बाद में जो बारस आएगी, द्वादशी आएगी, द्वादशी को बाद आ जाता है बच्छ बारस। क्या कहलाती है? बच्छ बारस, जिसमें गाय तथा बछड़े की पूजा की जाती है। अब दोस्तों इसको याद कैसे रखना है, इसको इस पर ध्यान दीजिए। आप कजली तीज आपको ध्यान रखना है कि रक्षाबंधन के बाद जो तीज आएगी वो कजली तीज कहलाएगी। कजली का मतलब हो गया काला, तो काले पक्ष में आएगी तो कृष्ण पक्ष हो गया। अब पूर्णिमा को राखी आती है, पूर्णिमा को महीना खत्म हो गया तो अगला महीना कौन सा लगेगा? सावन के बाद भादो का महीना लग गया, तो भादो में तीज आएगी, तो इसे भादुड़ी तीज कहा गया। क्या कहा गया? भादुड़ी तीज कहा गया। अब कजली तीज इसलिए कहा काले पक्ष में आती है, राखी के बाद जो काला पक्ष प्रारंभ हो जाता है, कृष्ण पक्ष भी प्रारंभ हो जाता है, तो एक कजली तीज कहलाई। कौन सी तीज कहलाई? कजली तीज कहलाई। बड़ी तीज कहलाई क्योंकि राजस्थान में सबसे फेमस मेला बूंदी में लगता है, इसलिए इसे बड़ी तीज भी कहा जाता है। बूढ़ी तीज इसे कहा जाता है कि ये इसके बाद आती है, ये इससे बड़ी माने जाता है तो बूढ़ी हो गई, ये छोटी है ये बड़ी है तो वो ये बूढ़ी हो गई। अब इस वाली ये वाली जो तीज थी वो छोटी तीज थी, अब ये वाली तीज बड़ी तीज है, तो ये बड़ी है तो बूढ़ी है, जो जो बड़े होते हैं बूढ़े होते हैं, बड़े बूढ़े कहा जाता है। और सातुड़ी तीज और भादुड़ी तीज हो गया। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से आप इसे याद रख सकते हैं कि राखी के बाद जो तीज आती है वो कजली तीज कहलाती है, काले पक्ष में आती है, बड़ी तीज होती है, बूढ़ी तीज होती है, सातुड़ी तीज होती है और भादो महीने में आती है, इसलिए भादुड़ी तीज भी इसे कहा जाता है।
अब मैंने आपको बताया था कि कृष्ण जन्माष्टमी, तो जन्माष्टमी को मैंने आपको बताया दिया कि कृष्ण पक्ष में आती है, अष्टमी को आती है, इसलिए और जन्म हुआ तो जन्माष्टमी कहा गया। अब इसको याद कैसे रखना है कृष्ण जन्माष्टमी को? देखो जब कृष्ण भगवान का जन्म हुआ था तो बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी, बहुत ज़्यादा पानी बहने लग गया था, पानी बहा दिया गया था। तो अब ये कैसे याद रखना है कि देवराज इंद्र का बहा दो पानी, बहा दो पानी, कृष्ण जन्म आया, बहा दो पानी, बहा दो पानी, बहा दो पानी। तो भादो, बहा दो और बहा दो, बहा दो और भादो। तो इस प्रकार से याद रखते हैं कि भादों में जो जन्माष्टमी आती है, कृष्ण पक्ष में जो जन्माष्टमी आती है उसे कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाती है। कृष्ण पक्ष में जो अष्टमी आती है उसे जन्माष्टमी मनाया जाता है। अब याद रखिए यहाँ पर कृष्ण भगवान का जन्म आ गया तो कृष्ण भगवान से बड़े उनके भाई थे तो उनसे पहले आएंगे, तो जस्ट 2 दिन पहले बलराम जयंती आ गई, बलराम जयंती आ गई। जन्माष्टमी जो कृष्ण जन्माष्टमी जो हम मनाते हैं उससे 2 दिन पहले, जस्ट 2 दिन पहले जो आएगा, जो तिथि आएगी वो बलराम जयंती के लिए आएगी, क्योंकि इनसे बड़े थे, कृष्ण भगवान से बड़े थे बलराम इनके भाई, तो जन्माष्टमी इनकी जो जयंती आएगी कब आएगी? षष्ठी को आएगी, उसे कहा जाएगा बलराम जयंती। ये आपको ध्यान रखना है। अब बात आ गई हल छठ। अब बलराम का संबंध हल से है, बलराम का संबंध हल से जानते हैं हम, उनका जो मुख्य जो अस्त्र माना गया है हल माना गया है, शस्त्र जो माना गया है हल माना गया है, तो शस्त्र उनका हल है। अब बलराम जयंती तो हल षष्ठी भी कहलाएगी, हल षष्ठी भी कहलाएगी। अब ऊब छठ, फिर आती ऊब छठ। अब देखिए दोस्तों, हल का अगर प्रयोग करना है तो बैठे बैठे हल का प्रयोग किया नहीं जा सकता, उसलिए खड़ा होना होगा, और ऊब का अर्थ होता है खड़ा होना। तो आप हल का प्रयोग कैसे करोगे? खड़े होकर ही करेंगे। तो हल जब जोता जाता है खेत में तो खड़े होकर ही उसको जोता जाता है, तो उसे क्या कहेगा? ऊबे ऊबे उसे जोता जाता है, खड़े खड़े उसे जोता जाता है, तो क्या हो गया? ऊब छठ हो गई। ठीक है दोस्तों, अष्टमी से पहले 2 दिन पहले, कृष्ण जन्माष्टमी से पहले 2 दिन पहले बलराम जयंती आती है। बलराम का संबंध हल से, तो हल इसको हल षष्ठी भी कहा जाता है। और हल को जोतने के लिए आदमी को खड़ा होना पड़ता है, ऊबा होना पड़ता है, तो ऊब से हो गया ऊब छठ, खड़ी छठ। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से याद रख सकते हैं। अब दोस्तों जो कृष्ण भगवान, उसके बाद गोगा नवमी आ गई। अब ये दोस्तों कृष्ण जन्माष्टमी, तो कृष्ण भगवान का संबंध गायों से मानते हैं। गायों का मुख्य रूप से कृष्ण भगवान के जो हम जब भी देखते हैं तो कृष्ण भगवान का जो संबंध जो माना गया है गायों से माना गया है, उन्हें ग्वाला कहा गया है। ग्वाला कहा गया है तो ग्वाले हैं, कृष्ण भगवान ग्वाले हैं, तो गो तो आएगी से, गो का मतलब क्या होती है? गाय होती है, तो गो आएगी, तो गो क्या हो गया यहाँ पर हो गया गोगा नवमी। यानी अष्टमी की जस्ट बाद कौन सी नवमी आती है? गाय की नवमी, गोगा नवमी आ गई। अब जब गाय आएगी तो बछड़ा भी आएगा, गाय आएगी तो बछड़ा भी आएगा, तो बच्छ बारस कब आएगी? गाय के साथ ही आएगी। तो नवमी के बाद में जो बारस आएगी वो क्या कहलाएगी? बच्छ बारस कहलाएगी, जिसमें गाय और बछड़े की पूजा की जाती है। किसकी पूजा की जाती है? गाय व बछड़े की पूजा की जाती है। फिर देखिए दोस्तों कृष्ण जन्माष्टमी, दोस्तों कृष्ण भगवान का संबंध किससे? गायों से है, ग्वाले कहा जाता है उनको। तो जब जन्माष्टमी कृष्ण भगवान आएंगे तो गाय आएगी सही, और गाय आएगी तो बछड़ा भी आएगा। तो अष्टमी और गोगा नवमी से गोगा नवमी हो गई, और बच्छ बारस से बारस हो गई। ठीक है दोस्तों, जो गाय के साथ उसका बछड़ा भी आ गया, तो बछड़े के साथ क्या हो गई? बच्छ बारस हो गई। कब? बारस से स्पष्ट हो जाता है कि बारस को आता है। और ये सारे त्यौहार जो कृष्ण भगवान से संबंधित हैं, ये कृष्ण भगवान के भाई हैं, कृष्ण भगवान की गाय है और गाय का बछड़ा है, ये सब कृष्ण भगवान से संबंधित हैं। तो कृष्ण भगवान का जो जन्म हुआ था वो कृष्ण पक्ष में हुआ था और मैंने आपको बताया भादों में हुआ था। भादो पानी, भादो पानी, तो भादो का जो कृष्ण पक्ष है उसमें ये सारे त्यौहार आते हैं। कैसे आते हैं? कृष्ण पक्ष में ये सारे त्यौहार ये आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से हमने इसको याद कर लिया। अब आते हैं यहाँ पर हम शुक्ल पक्ष की बात कर लेते हैं। भादों का जो शुक्ल पक्ष आएगा, शुक्ल पक्ष में देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे चतुर्थी की। चतुर्थी को आती है गणेश चतुर्थी। कौन सी आती है? गणेश चतुर्थी। फिर 5 को अगली जो पंचमी आती है, उसके बाद जो पंचमी आती है उस तब आती है ऋषि पंचमी। कौन सी आती है? ऋषि पंचमी आती है। और 10 को दशमी को आती है तेजा दशमी और रामदेव जयंती। 11 को आती है जल झूलनी एकादशी और डोल ग्यारस। जल झूलनी एकादशी और डोल ग्यारस आती है एकादशी को, भादों के शुक्ल पक्ष की एकादशी को। उसके बाद 14 को चौथी जो तिथि होती है, चतुर्दशी जो होती है, उस दिन आती है अनंत चतुर्दशी। और उसके बाद जो पूर्णिमा आती है, पूर्णिमा को आ जाता है श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो जाता है। और सांझी बनाने का जो कार्यक्रम होता है वो भी बनाया जाता है। जो लड़कियां होती है, छोटी लड़कियां होती है, वो गाय के गोबर से सुंदर सुंदर आकृतियां बनाती थी घर के बाहर। अब वर्तमान में ऐसी प्रथा कम हो चुकी है, गाँवों तक सीमित हो चुकी है, वो भी छोटे छोटे गाँवों तक। कस्बों में भी ये प्रथा देखने को नहीं मिलती है। शहरों में तो खैर लुप्त हो चुकी है। बाकी जो बिल्कुल छोटे गांव होते हैं वहाँ पर जो अपनी संस्कृति से अभी भी जुड़े हुए हैं, वहाँ पर जो छोटी लड़कियाँ होती हैं, छोटी बच्चियाँ होती हैं, वो श्राद्ध का जो पक्ष प्रारंभ होता है शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से, भादों के शुक्ल पक्ष से, भादों की जो पूर्णिमा होती है वहाँ से प्रारंभ होकर आश्विन माह की जो अमावस्या तक जो 16 दिन तक जो श्राद्ध चलते हैं, तो 16 दिन तक सांझी बनाने का प्रोग्राम किया जाता है छोटी छोटी लड़कियों द्वारा। शाम के वक्त गोबर से, गाय के गोबर से सुंदर सुंदर आकृतियाँ बनाई जाती है घर के मुख्य द्वार के पास, उसे कहा जाता है सांझी। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से हमने देख लिया कि चतुर्थी को गणेश चतुर्थी, पंचमी को ऋषि पंचमी, अष्टमी को राधा अष्टमी, दशमी को तेजा दशमी, 11 को जलझूलनी एकादशी, डोल ग्यारस, 14 को अनंत चतुर्दशी और 15 को जो पूर्णिमा आती है, भादों की जो पूर्णिमा है, तब से श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो जाते हैं और चलते हैं आश्विन माह की अमावस्या तक, यानी 16 दिन तक पूरे चलते हैं। इसके बाद में अगला महीना जो लगेगा वो आश्विन लगेगा। तो अब इनको याद कैसे करना है, देखिए दोस्तों, गणेश चतुर्थी को याद रखने का बहुत सिंपल सा तरीका है दोस्तों कि जब एक मेरा दोस्त था, वो बीएससी कर रहा था, तो वो जब एग्ज़ाम आए तो खड़े गणेश जी चला गया और वहाँ जाके बोला, भगवान मुझे बीएससी पास करवा देना, भगवान मुझे बीएससी पास करवा देना। कहाँ चला गया? खड़े गणेश जी, जो कोटा में जो खड़े गणेश का जो स्थान है वहाँ चला गया और वहाँ जाके बोला कि भगवान मुझे बीएससी पास करवा देना, भगवान मुझे बीएससी पास करवा देना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? भादो शुक्ल चतुर्थी, भादो शुक्ल चतुर्थी। बीएससी से क्या हो गया? गणेश जी मुझे बीएससी पास करवा देना, तो क्या हो गया? बी से हो गया भादो शुक्ल चतुर्थी। क्या हो गया? भादो शुक्ल चतुर्थी। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि गणेश जी मुझे बीएससी पास करवा देना, इससे आपको याद रह जाएगा कि गणेश जी ने बीएससी किया, गणेश जी की वजह से बीएससी हो गई, गणेश जी ने बीएससी पास करवा दी। कैसे भी याद रख सकते हैं आप। तो उससे याद रखने का बीएससी याद रखना है कि तो उससे क्या हो जाएगा? भादो शुक्ल चतुर्थी को गणेश चतुर्थी आती है। तो इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं। अब जब आदमी को ज्ञान प्राप्त हो जाता है, ज्ञान प्राप्त होने के बाद में वो क्या होता है, एक ऋषि के समान बन जाता है। अब उसको गणेश जी से ज्ञान मिल गया, अब क्या बन गया, वो ऋषि बन गया। क्या बन गया, बहुत ऋषि बन गया। ठीक है दोस्तों, क्या बन गया, ऋषि बन गया। ज्ञान प्राप्त करने के बाद क्या आदमी बन जाता है, ऋषि बन जाता है। बीएससी करने के बाद में क्या, वो ज्ञान प्राप्त कर लिया, अब ज्ञान प्राप्त करने के बाद वो ऋषि के समान बन गया। तो पंचमी आएगी उसे क्या कहेंगे, ऋषि पंचमी कहेंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आ जाती है अष्टमी को आ जाती है राधा अष्टमी। कौन सी आ जाती है, राधा अष्टमी। अब देखिए दोस्तों, कृष्ण पक्ष में जन्माष्टमी आई थी 8 को, शुक्ल पक्ष जो कृष्ण पक्ष में भादों के कृष्ण पक्ष की अष्टमी थी तब आई थी जन्माष्टमी, और इधर भादों के शुक्ल पक्ष की अष्टमी को आ रही है राधा अष्टमी। कृष्ण पक्ष में तो जन्माष्टमी आई थी कृष्ण जन्माष्टमी, और शुक्ल पक्ष में आ रही राधा अष्टमी, दोनों में इतना अंतर है। अब कृष्ण भगवान तो काले थे तो काले पक्ष में आ गए, राधा जी गोरी थी तो गोरे पक्ष में आ गई, यानी उजाले वाले पक्ष में आ गई। तो कृष्ण पक्ष में तो कृष्ण जन्माष्टमी आ गई, उसके बाद में जो अगला पक्ष आया शुक्ल पक्ष जो आया, जो गोरा पक्ष आया, उसमें कौन आ गई, राधा अष्टमी आ गई। आप इसे ऐसे भी याद रख सकते हैं, एक सॉन्ग आता है, यशोमती मैया से बोले नंदलाला, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला। तो राधा क्यों गोरी तो आ जाएगा गोरे पक्ष में आ जाएगा, और दोनों का एक साथ ही आएगा। कृष्ण और राधा का संबंध एक साथ है, तो दोनों का जो इनसे संबंधित जो त्यौहार हैं वो भी एक ही महीने के अंदर आएंगे, अलग अलग महीनों में नहीं आएंगे। तो कृष्ण पक्ष के अगर काले पक्ष में आ गए तो राधा जी शुक्ल पक्ष में आएंगी, गोरे पक्ष में। ठीक है, आप इस तरह से याद रख सकते हैं। उसके बाद में आ जाता है तेजादशमी। तेजादशमी हम मनाते हैं, कब मनाते हैं, इस दशमी को मनाते हैं शुक्ल पक्ष में। आपको सिंपल से याद रखना है कि गणेश चतुर्थी का मेला लगता है, फिर उसके बाद में दशमी का मेला लगता है। मैंने इसी तरह से याद किया था कि पहले तो गणेश जी का मेला लग गया, फिर उसके 7 दिन बाद ही लग गया, उसके 7 दिन बाद लग जाता है तेजादशमी का मेला। तो मुझे याद रखने में कोई दिक्कत नहीं है कि पहले गणेश चतुर्थी के मेले में जाते हैं, फिर तेजादशमी के मेले में जाते हैं। और जिस दिन तेजादशमी होती है उसी दिन रामदेव जयंती होती है, जिस दिन तेजादशमी होती है उसी दिन रामदेव जयंती होती है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। फिर हम बात कर लें जल झूलनी एकादशी। अब देखो एकादशी से स्पष्ट हो जाता है कि मनाया जाएगा एकादशी को, यानी ग्यारस को मनाया जाएगा। और डोल ग्यारस, अब डोल ग्यारस का मतलब ये क्या हो जाता है, भगवान को एक विमान में बिठाकर उनके नगर में उनके पूरे दर्शन करवाए जाते हैं, उनको बाहर ले जाके नदियों पर स्नान करवाया जाता है और नगर में सब लोग उनके दर्शन करते हैं। उसके बाद भगवान वापस अपने मंदिर में आ जाते हैं। तो उसे डोल, उसे उन जो विमान होते हैं उन्हें डोल कहा जाता है, और डोल ग्यारस से सब उससे ये शब्द बन जाता है डोल ग्यारस। क्या बन जाता है, डोल ग्यारस बन जाता है। अब यहाँ पर जल झूलनी के जल की जो वहाँ जल के जो स्थान होते हैं, नदी होते हैं, तालाब होते हैं, वहाँ पर जाके भगवान को स्नान करवाया जाता है, इसलिए इसे जल झूलनी कहा जाता है और एकादशी कहा जाता है। अब जो दोस्तों यहाँ पर तेजादशमी हो गई, तेजादशमी के बाद आपको क्या याद रखना है कि जल झूलनी। अब जो आप जल झूलनी एकादशी, अब स्नान करवाते हैं भगवान को, भगवान को स्नान करवाते हैं तो क्या हो जाए, भगवान का और रूप निखर के आता है, और शुद्ध रूप निखर के आता है, और साफ सुथरे नजर आते हैं बिल्कुल। तो उससे क्या हो जाता है कि शुक्ल पक्ष में आपको कब मानना है, शुक्ल पक्ष में मानना है। शुक्ल पक्ष उजाला का पक्ष मानते हैं, प्रकाश का पक्ष मानते हैं। तो इसी प्रकार से आप इसे मान सकते हैं कि शुक्ल पक्ष में जो एकादशी आएगी, भादों की जो एकादशी आएगी, उसमें क्या होगा, शुक्ल पक्ष की एकादशी को मनाएंगे हम जल झूलनी एकादशी। कौन सी एकादशी मनाएंगे, जल झूलनी एकादशी मनाएंगे।
और भगवान का जो मंदिर, भगवान की जो नगर में जो उनका जो दर्शन करने के लिए जो उनकी जो यात्रा निकाली जाती है, उनकी जो यात्रा होती है उससे बहुत से लोग उसमें लाइट्स वगैरह लेके जाते हैं, काफ़ी प्रकाश होता है, ढोल नगाड़े होते हैं, लाइटिंग होती है, तो बहुत ज़्यादा उजाला नज़र आता है। तो प्रकाश का वो प्रकाश ही प्रकाश नजर आ जाता है। और प्रकाश कौन से पक्ष में होता है? शुक्ल पक्ष में होता है। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं कि भादों के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी आती है, जल झूलनी एकादशी आती है, वो कौन से महीने में आती है? शुक्ल पक्ष में आती है, उसे जल झूलनी एकादशी कहा जाता है। आप इस चीज़ को इस तरह से याद रख सकते हैं। अनंत चौदस, अब अनंत चौदस को अध्याय कीजिए, यहाँ पर हो जाता है अंत हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों? अब यहाँ पर अंत हो जाता है त्योहारों का। इसके बाद 16 दिन का ब्रेक लग जाता है, किसी प्रकार का कोई त्यौहार नहीं होता, श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो जाते हैं। तो अनंत चौदस, तो चौदस को क्या हो जाता है? समाप्ति हो जाती है। इस प्रकार से आप इसे याद रख सकते हैं कि आप यहाँ पर देखिए दशमी आ गई, दशमी के बाद ग्यारस आ गई, ग्यारस के बाद चौदस आ गई, जल झूलने के बाद में कौन सी आ जाती है? चौदस आ जाती है। और चौदस के दिन जो एक कोटा में अनंत चौदस का जुलूस निकलता है, वो जो गणेश जी की जो प्रतिमा जो स्थापित की जाती है गणेश चतुर्थी के दिन, उनका विसर्जन किया जाता है। तो इस प्रकार से इस पूरे सीक्वेंस को याद रखा जा सकता है कि पहले गणेश चतुर्थी आएगी, फिर तेजादशमी आती है, उसके बाद में जलझूलनी एकादशी आती है, भगवान नगर में यात्रा करते हैं, उसके बाद में जो गणेश जी की प्रतिमा होती है उसे चौदस के दिन विसर्जित कर दिया जाता है। इस प्रकार से इसे याद रख सकते हैं। और शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से श्राद्ध प्रारंभ हो जाते हैं, ये आपको याद रखना है। और सांझी बनाई जाती है। और श्राद्ध जो शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से जो श्राद्ध प्रारंभ होते हैं वो आश्विन माह की अमावस्या तक चलते हैं, कुल 16 दिन तक चलते हैं, इसलिए इसे पूरे 16 दिन का इसका श्राद्ध पक्ष इसे कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आप इनको याद रख सकते हैं। याद रखने के लिए मुख्य मुख्य बिंदु क्या होता है, रटेंगे तो हमें याद नहीं रहेगा, हमें थोड़ा बहुत उनको रिलेट करके चलना पड़ेगा, रिलेट करके चलेंगे तो याद रह जाएगा। अब जैसे हम याद रख लेंगे कि गणेश चतुर्थी के बाद ही तेजादशमी आती है और तेजादशमी के बाद में एकादशी आती है, फिर अनंत चौदस आती है, फिर श्राद्ध प्रारंभ हो जाती है, तो आप ये पूरा सीक्वेंस आपको याद रह जाएगा। अब गणेश चतुर्थी मैंने आपको बता दी कि आपको याद रखना है BSc, तो भादो शुक्ल चतुर्थी, यानी सारे त्यौहार एक ही इसमें पक्ष में आएंगे, भादो में शुक्ल पक्ष में आएंगे, चतुर्थी को चतुर्थी आ जाएगी, दशमी को दशमी आ जाएगी, एकादशी को एकादशी आ जाएगी। तो इस प्रकार आप इसको याद रख सकते हैं। ऐसे मैंने आपको बताया कि भादो का जो कृष्ण पक्ष है, इस कृष्ण पक्ष में सारे त्यौहार आ जाते हैं। कृष्ण भगवान से संबंधित सारे त्यौहार आएंगे। तो कृष्ण भगवान के आ गया, गाय आ गई, गाय के बाद में बछड़ा आ गया, इधर कृष्ण भगवान के भाई आ गए, बलराम आ गए। ऊपर हमने देख ही लिया था कि राखी के बाद में जो तीज आती है, कृष्ण पक्ष में जो तीज आती है वो बड़ी तीज कहलाती है, सातोड़ी तीज कहलाती है, भादुड़ी तीज कहलाती है, कजली तीज कहलाती है, बूढ़ी तीज कहलाती है, क्योंकि बाद में आती है ये बड़ी तीज है इसलिए बूढ़ी तीज भी कहलाती है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप इसको याद रख सकते हैं। इधर मैंने आपको बता दिया था कि तीज त्यौहार बावड़ी ले डूबी गणगौर, तो त्यौहार तीज जो हमारे जो राजस्थान के जो त्यौहार जो प्रारंभ होते हैं वो किससे प्रारंभ होते हैं? तीज से प्रारंभ होते हैं। तो तीज और आती है सावन में, सावन में आती है तो उसको आप सावनी तीज कह सकते हैं, हरियाली तीज कहते हैं, और छोटी तीज कहा जाता है। और छोटी तीज कहाँ की फेमस है? जयपुर तीज फेमस है। और इसके मैंने बताया था आपको याद रखने के लिए SST का सब्जेक्ट है, SST हम पढ़ते हैं तो क्या हो गया? श्रावण शुक्ल तृतीया। क्या हो गया? श्रावण शुक्ल तृतीया। इसके बाद में आपको बता दिया था पूर्णिमा नाम की एक लड़की थी जो राखी बांधने अपने भाई की गई, बारिश बहुत तेज हो रही थी फिर भी राखी बांधने गई और उन्हें नारियल दे के राखी बांधी।
राखी बांधकर उन्होंने संस्कृत में मंत्रों का उच्चारण किया और अपनी संस्कृति को निभाया। तो इस प्रकार से जो रक्षाबंधन हो गया पूर्णिमा के दिन हो गया, नारियल पूर्णिमा कहलाई और संस्कृत दिवस हो गया। इस प्रकार से उसे याद रख सकते हैं। इधर मैंने आपको बताया था कि जो कृष्ण पक्ष में जो प्रारंभ होता है तो नागपंचमी आती है, सावन में नागपंचमी आती है। बारिश होने के कारण बिलों में पानी भर जाते हैं, नाग बाहर आ जाते हैं, नाग बाहर आते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो नागपंचमी हो गई। और नाग काले होते हैं इसलिए कृष्ण पक्ष में हम मनाते हैं उसको। उसके बाद में नाग आएगा तो नेवला भी आएगा, तो नेवला नवमी तो कब आएगी? नवमी को आएगी। तो नाग और नेवले की जोड़ी होती है और नेवला नाग से नहीं डरता, निडर होता है, इसलिए निडर नवमी भी कहा जाता है। उसके बाद में आ जाती है अमावस, जिसे हरियाली अमावस्या कहा जाता है, सावनी अमावस्या कहा जाता है। और सावनी अमावस्या तो सावन की अमावस में आएगी, और हरियाली अमावस्या तो हरियाली कब आती है? सावन में आती है, तो उसे हम हरियाली अमावस्या भी कहते हैं। तो इस प्रकार से हमने पूरे त्यौहार यहाँ पर देख लिए। 2 माह के त्यौहार हम देख चुके हैं, श्रावण के और भादों के 2 माह के त्यौहार हमने देख लिए। आश्विन कार्तिक के अब त्यौहार हम अगले वीडियो में देखेंगे। और इस चीज़ को मैंने आपको समझा ही दिया था कि तीज त्यौहार बावड़ी ले डूबी गणगौर, अर्थात तीज त्योहारों को लेकर बावड़ती है, वापस आती है, और ले डूबी गणगौर, गणगौर उनको लेकर डूब जाती है, अर्थात गणगौर के साथ जो त्यौहार है वो समाप्त हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से हमने आज पूरे 2 माह के त्योहारों को देख लिया है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा और आप इसी तरह से हमें अपना सहयोग देते रहिए। आपके इस सहयोग से हम आगे बढ़ते रहेंगे और आप इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।